हेलो गाईज मैं प्रियंका आपका मेरे किचन में स्वागत है चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं आज हम लौकी का रब्रिधार हल्वा बनाएंगे चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं देखे हमने बड़ी सी लौकी ले रखी है इसका हम हल्वा बनाएंगे दूद और मलाई से इसका हम हल्वा बना के तयार करेंगे, खाने में बहुत ही टेश्टी बनके तयार होता है, चलिए, अब इसे हम काट लेते हैं, देखिए, इसके आगे का जो पाठ है, हम ऐसे ही काट के इसे निकाल देंगे, देखिए, इसको हमने निकाल दिया, अब इसे हम बीच से काट देंगे, देख सकते हैं, अब इसे हमने काट दिया, देखिए, ये बड़ी देखने में हैं, लेकिन बीच इसके बड़े ने, मतलब टाइट ने हुए हैं, अच्छे हैं, इसी का हल्वा मतलब ही कि बहुत ही अच अच्छा बनके तयार होगा लौकी बहुत ही अच्छी है अब इसको हम काटके इसका चिलका उतार लेते हैं देखें हमने लौकी का देखें हम आप पास से दिखाते हैं इसका हमने चिलका उतार लिया है साफ कर लिया है हमने कदुकस ले अब इसे हमें कदुकस कर लेना है कैदल गिंगि देखिए अपनी लॉग कर कद्लिः लेंगे हुआ कि देखिए अपनी लॉख ऑड लिशुरता हैं虎 दो खिलो थी अब देख सकते चाहिए कितना जादे हुआ है अब उसमें करके फिर देखिए इसमें कर दिया है अब इसको हम आगे किसकी तैयारी करते हैं देखें हमने कराई ले रखी है इसमें अपनी हम लॉकी को डाल देते हैं डाल के इसको उन्चूले पे रखेंगे कम पे ही रखना है तेज़ पे करके नहीं रखेंगे नहीं तो यह होता है कि नीचे से पकड़ लेगा स्वाद खराब हो जाएका इसका हल्वे का आप देख सकते हमने इसे कराई में डाल दिया है अब इसे एंट्ट्ट्ट्च मख गी डाल दिया है अब इसे अच्छे से हम इला देंगे, देखे इसे हम इला देते हैं, अभी हम चीनी या मतलब मलाई को अभी हम नहीं डालेंगे, वो पाद में डालेंगे, चीनी डालने से यह होता है, जल्दी गल्दा नहीं है, ऐसे ही हम इसे पकाएंगे, तो मत यह जल्दी पकजाएगी, देखिए, पांस मेंट हो गया है, अब इसे हम चला देते हैं, देखिए, कितना पानी छोड़ दिया है, आप देख सकते हैं, पानी छोड़ दिया है, कम पहीद गलेगा, उतनी अच्छे से, लौ की मतलब जो हमने कदकस किया है, वो अच्छे से गल जाएगा, इसलिए अच्छ देखे, फिर वापस हम ढख देते, देखे, पांच में ठुआ कैसे गल गया है, कितना पानी दीख रहा आप देख सकते हैं, यहाँ पानी देखे, कितना पानी छोड़ दी है, गल के, अब इसे फिर से हम वापस ढख देते हैं, ऐसे ही ढख के हम कम पे इसे पकाएंगे, उतना ह कानी अच्छा हलवा हमारा जो है बन के तयार होगा देखिए क्यों चीनी और मलाई से हम हलवा बना के तयार करेंगे देखितें चेक आप देख सकते ही कितना जादा यह गलके आदा हो गई है, पानी भीय है हमने चलागा यह सकते ही और ऐसे ही हमें हम इसे पकाना है समय लगता है क्योंकि 2 kg था इसलिए टाइम लग रहा है देखिए फिर वापस हम इसे ढग देते देख सकते हैं आप यह आदा हो चुकी है गल के पहले यह इतना भरा हुआ था अब इसे फिर से हम वापस ढग देते हैं ऐसे ही करके जब तक यह सूखा ना हो जाए ऐसे ही इसे हल्वाजों होता है बहुत ही अच्छा बनके तयार होता है लौकी का इसे फिर से हम वापस ढग देते हैं चरे इसे देखनेते हैं देखिए इसको पक्ते में 40 मिट हो गया है आप देख सकते हैं इसमें हलकालका सा पानी दिख रहा है आप इस समय इसमें हम चीनी डाल देते ह और दूत की मलाई डालेंगे, देखे हमने ये चीनी ले लिया, एक पाव ने चीनी डाला है, अब ये वजन में एक खीलो है, गल के ये दो खीलो था, गल के एक खीलो हो गया है वजन में, हमने इसमें एक पाव चीनी डाल गया, अब इसमें दूत की मलाई डालेंगे हम, देख अब इसे अच्छे से अच्छे से मिला के बस इसे वापस पिर ढग के पकाएंगे इसे ढग देते हैं ढग के ऐसे ही इसे पकाएंगे देखें आप देख सकते हैं रब्लीदार हमारे लौकी का हलवा बनके हो गया है तयार देखिए हमने लौकी को ठंडा करके हमने उसको पका के और ठंडा करके हमने पीस के इसका पेश्ट बना लिया है और उसके वासे देखिए हम भूनते वे 5 मिट हो गया है अच्छे से हमने इसे भूनके तयार कर लिया देखिए ऐसे ही लौकी का रब्लीदार हलवा हमने बनाते त्यार कर लिया अगर आपको रेस्पी समझ में आये तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें आपको हम पास से दिखाते हैं कि कैसे देखिए हल्वा हमारा बहुत अच्छे से बनके त्यार हो गया है